नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब लोग? साथियों, एक बात तो बताना कि पुलिस या प्रशासन वास्तव में नियमों का पालन करके इस देश के आम नागरिक को ट्रीट कर रहा है। साथियों, जब जब आप इस प्रश्न का उत्तर ढूंढेंगे तो आपको हमेशा ही आपका उत्तर नेगेटिव मिलेगा। आज पुलिस हो चाहे प्रशासन हो, अपने हिसाब से कानून की स्थितियों को जो है हाँक रहे हैं। ये चाहते ये हैं कि कानून जैसा ये चलाते हैं ये वैसा ही चले। साथियों, एक रिसेंट पिक्चर जो है वायरल हुई जहां पर एक पुलिस वाला किसी व्यक्ति को लाठी से जो है मारता हुआ दिखाया गया। साथियों, इस विषय पर Karnataka High Court ने जो है संज्ञान लिया। Karnataka High Court का यह कहना है कि पुलिस के पास पावर है कि यदि कोई उल्लंघन करता है तो उसके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई करे, पर यह अधिकार कतई नहीं है कि उसके साथ जो है वो लाठी चार्ज करे या लाठियों से उसको जो है मारे। कोर्ट का क्या कहना है, the police should not use excess force against lockdown violators. अगर उल्लंघन किया भी है तो आप इस तरह का फोर्स जो है यूज नहीं कर सकते। बार बार कोर्ट का यह कहना है the police should avoid excess force, police को Excess Force अवॉइड कर देना चाहिए। साथियों, एडवोकेट साहब जो कि as Amicus Curiae court में अपीयर हुए थे, उनका यह कहना है कि पुलिस जो है लाठीचार्ज यूज करती है against the violator of the lockdown, जबकि इस संबंध में स्पेसिफिक डायरेक्शन है डीजी के कि आपको इंप्लीमेंटेशन करने के लिए, नियमों को लागू कराने के लिए किसी भी रूप में लाठीचार्ज नहीं करना है, Excess Force का उपयोग जो है नहीं करना है। इसके बावजूद भी जो है पुलिस ऐसा कर रही है। जज साहब ने जो है क्या ऑब्जर्व करा साथियों, बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपके काम आने वाला है। Excess force should be avoided, कि ऐसा फोर्स जो विधिक रूप से मान्यता प्राप्त नहीं है, Excess Force की कैटेगरी में आता है, उसको अवॉइड कर देना चाहिए। अगर लोग कॉपरेट नहीं कर रहे हैं उनको थाने बैठाइए फॉर द एंटायर डे, पर मारपीट नहीं करोगे आप। यहां पर जब ये बात सरकार की जानकारी में लाई गई तो उसने कहा इट्स ओके, हाँ हमारी जानकारी में है, बट लोग जो है कॉपरेट नहीं कर रहे हैं और पुलिस जो है वो प्रेशर में है। तो जज साहब का ये कहना है ultimately if there is a direction for lockdown the citizen should cooperate and this incident of excess should be avoided. भैया अगर कॉपरेट नहीं कर रहे हैं तो और भी रास्ते हैं, हालांकि उन्हें कॉपरेट करना चाहिए, पर अगर नहीं करा तो क्या उनको मारोगे पीटोगे? ये स्थितियां अवॉइड कीजिए, बार बार स्पेसिफिक रूप से जो है Karnataka High Court ने कह दिया है। साथियों, एक इंपॉर्टेंट बात और आप नोट कर लीजिए, the court brought to the notice of Advocate General. ये कौन होते हैं साहब? जो सरकार की पैरवी करते हैं हाई कोर्ट के अंदर। Its order dated so and so in which it was noted that it will be appropriate if the DG and the IG of the state issue similar guidelines to the police personnel all over the state. If such guidelines are issued which would be applied across the state, we are sure that there may not be an occasion to make allegation regarding police accession or police including in lathi charge. उन्होंने ये स्थितियां बता दी कि अगर ये डायरेक्शन इशू हो जाते हैं तो ऐसा कोई भी आरोप जो है पुलिस पर नहीं लगेगा कि वो लाठी चार्ज कर रही है या अपनी पावर्स का जो है एक्सेस यूज कर रही है।
यहां पर एक इंपॉर्टेंट बात है, एक रिक्वेस्ट जो है कोर्ट से की गई, not to pass any order and said he would take up the matter with DGP himself. Uh, accordingly, the court noted, our attention is invited to what is observed in para number 2 of the order dated so and so. Advocate General says he will take, uh, he will take up the issue with the concerned authority so that necessary action can be taken. तो कितनी घबराहट हो गई, एक कोर्ट ने बात पकड़ ली, घबराहट हो गई। तो कहने की बात यह साथियों, अगर लॉ की जानकारी इस देश के आम नागरिक को होगी और आप ये बिंदु उठा देंगे तो कम से कम घबराहट तो उनको होनी जो गलत कर रहे हैं। तो साथियों, नियमों की जानकारी आपको नहीं होती, इसलिए आपका जो है शोषण होता है। मेरा केवल एक ही ऑब्जेक्ट है कि आपको नियमों की जानकारी देना और इस तरह से बहादुर बनाना कि आप नियमों की जानकारी रखते हुए अपने अधिकारों के लिए जो है लड़ सकें, उसे इन्फोर्स कर सकें, वो बगैर कोर्ट में जाए। धीरे धीरे टाइम टू टाइम मैं ऐसी स्थितियों को लेकर आऊंगा, मैं आपको वो ट्रिक्स बताऊंगा, मैं आपको वो युक्तियां बताऊंगा कि बगैर कोर्ट जाए भी आप कितना इफेक्टिव रेमेडी जो है सिक्योर कर सकते हैं। तो साथियों, अभी के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।